ये देखिए कितना परफेक्ट है ना ब्रेड पकौड़ा, एकदम मार्केट जैसा लग रहा है ना आपको, उससे भी एकदम बढ़िया है। जी हाँ दोस्तों, एकदम उससे भी बढ़िया है। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Mummy ki Rasoi में। आज हम जा रहे बनाने एकदम मार्केट से भी बढ़िया ब्रेड पकौड़ा। इसमें मैंने कुछ आपको सीक्रेट बात बताई है जो कि आपको ध्यान रखना है ऐसे फुली फुली ब्रेड पकौड़ा बनाने का। तो चलिए शुरू करते हैं। एकदम परफेक्ट ब्रेड पकौड़ा बनाने के लिए हमने लिया है 1.5 कटोरी बेसन। आप चाहे तो बेसन कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं, लेकिन आज हम इसी का मेजरमेंट से ब्रेड पकौड़ा बनाएंगे। फिर हम डाल देंगे इसमें थोड़े से मीठा सोडा, यानी कि खाने का सोडा होता है ना, उसको डाल देंगे। साथ ही हम थोड़े से नमक को डाल देंगे। नमक के साथ ही साथ हम डाल देंगे इसमें 1 चम्मच हल्दी पाउडर। तो बस हमें इसमें यही करना है और कुछ नहीं डालना है। फिर हम इसको मिक्स कर लेंगे। तो टिप नंबर 1 जिसको आपको ध्यान रखना है, इसमें आपको कोई लंग्स नहीं लाने, यानी कि जो बीच में गुठलियाँ वगैरह होती है ना, उसको हमें नहीं लाना है। अगर वो आ जाए ना तो आपका ब्रेड पकौड़ा ढंग से नहीं बन पाएगा। तो इस टिप को ध्यान रखिएगा। और एक सीक्रेट बात भी है, जी हाँ, सबको मिक्स कर लेंगे और एक इसका अच्छा सा पेस्ट रेडी कर लेंगे, बैटर रेडी कर लेंगे। तो फिर हम चम्मच को धोने के बाद इसको ले लेंगे और इससे कर लेंगे। तो देखिए हमारे इसमें बेसन में कोई लंग्स नहीं है ना, ये देखिए एकदम नहीं है ना, एकदम परफेक्ट है ना। तो बस आपको इतना ही रखना है, इससे ज़्यादा आपको नहीं करना है। तो ये एकदम परफेक्ट है ना। तो अब हमें पानी भी इसमें ज़्यादा नहीं डालना है, बस इतना ही पानी डालना था। फिर हम इसको हटा लेंगे और इसमें ढक्कन लगाकर आधे घंटे तक छोड़ देंगे। जी हाँ दोस्तों, आधे घंटे से जानते हैं क्या होगा, बेसन अच्छी तरीके से फूल जाएगा तो ब्रेड पकौड़ा में अच्छी तरीके से बनकर तैयार होगा। तो चलिए और सामान देख लेते हैं। तो हमने लिया है 6 से 7 बड़ा साइज़ का आलू, उबला हुआ आलू यानी कि बॉइल्ड आलू है। फिर हमने लिया थोड़े से हरी धनिया लिया है, कितना फ्रेश धनिया लग रहा है ना। फिर हमने लिया है हरी मिर्च और साथ ही हमने थोड़े से अदरक लिया है। और ये लीजिए हमने लिया फ्रोज़न मटर, आप चाहे तो कोई सा भी मटर यूज़ कर सकते हैं। ये इसको डालेंगे ना एकदम मज़ा आ जाएगा आपको ब्रेड पकौड़ा खाने में। इसकी जगह आप छोड़ भी सकते हैं, स्किप भी कर सकते हैं। तो कितना बढ़िया लग रहा है ना, हरा हरा लग रहा है ना आप लोग। तो चलिए आलू को तो खड़ा नहीं रखेंगे, तो इसको हम पीस लेते हैं, यानी कि हम इसको चम्मच से लेकर मिक्स कर लेंगे। इसमें हमें कोई गुठलियाँ नहीं लानी है, एकदम हमें बारीक ही उसको महीन कर लेना है, यानी कि इसका भरता बना लेता है साफ सीधी लैंग्वेज में बोले तो। फिर हमने गैस पर कढ़ाई बैठा दिया, उसमें डाल दिया ऑयल। ऑयल के बाद हम डाल देंगे थोड़े से जीरा को। तो देखिए जीरा कैसे चटक रहे हैं। अब आप पूछेंगे ये क्यों डाल रहे हैं, तो हम इसमें क्या करेंगे जानते हैं, ये जो आलू वगैरह लिए थे ना उनको फ्राई करेंगे। फिर हमने डाल देंगे अदरक को। अदरक को डालने के बाद आप डाल देंगे इसमें हरी मिर्च को। हरी धनिया को अभी मत डालिएगा।
सबको डालने के बाद थोड़े से पक जाने के बाद हम डाल देंगे अपना फ्रोज़न मटर को। आप चाहे तो कोई सा भी मटर यूज़ कर सकते हैं या तो छोड़ भी सकते हैं। सबको मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम से थोड़ा हाई पर रखकर सारे प्रोसेस को करेंगे आप। तो है ना एकदम मज़ेदार रेसिपी, ट्राई ज़रूर करिएगा आप लोग। नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज की रेसिपी कैसी लगी। फिर हम डाल देंगे इसमें थोड़े से हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर के साथ ही साथ हम इसमें डाल देंगे थोड़े से काली मिर्च, साथ ही जीरा पाउडर डाल देंगे। आप काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं या तो जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं। फिर हम डाल देंगे इसमें लाल मिर्च का पाउडर। सबको मिक्स हो जाने के बाद हम डाल देंगे अपने आलू को। आलू को डालने के बाद हम सबको मिक्स कर लेंगे। आराम आराम से करके मिक्स कर लीजिएगा। अभी आप गैस की फ्लेम को एकदम हाई पर रखकर सारे प्रोसेस को कर सकते हैं। तो जैसे कि वीडियो में देख रहे हैं ना, जो इसको मार मार कर आलू को अच्छी तरीके से बना रहे हैं ना, तो आपको भी एकदम वैसे ही करना है। सबको मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। नमक आप स्वाद के अनुसार भी डाल सकते हैं। इसके साथ ही साथ हम डाल देंगे चाट मसाला। अगर आपको चाट मसाले की वीडियो देखनी है तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, बढ़िया चाट मसाले की रेसिपी है। इसके जो हरी धनिया लिए थे ना, उन सबको डाल देंगे। तो चलिए अपने सीक्रेट की ओर आ जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, हम इसमें डाल देंगे नींबू का रस। अब आप पूछेंगे कि नींबू का रस डालेंगे खट्टा खट्टा नहीं लगेगा? नहीं, एकदम इससे अच्छा टेस्ट फ्लेवर स्वाद देगा आपको। तो आप लोग नींबू का रस ज़रूर डालिएगा, लेकिन ज़्यादा मत डालिएगा, थोड़ा सा ही करके डालिएगा। तो ये लीजिए हमारे आलू का मसाला बनकर रेडी हो। कितना अच्छा लग रहा है ना, मन कर रहा है ऐसे ही खा ले। इसके बाद हमने लिया है ये पूरा ब्रेड का पैकेट। ये हमने 20 वाला ब्रेड का पैकेट लिया है, जिसमें ऐसे स्लाइस के आते ना ब्रेड, वही ब्रेड लिया है। आपको ब्रेड ज़्यादा पतला वाला भी नहीं लेना है, मीडियम साइज़ का ब्रेड लेना है। इसके बाद हम अपने ले लेंगे एक ब्रेड को और उसमें आलू को लेकर स्प्रेड कर लेंगे, यानी कि फैला लेंगे। तो हमने तो बड़ा वाला 20 वाला ब्रेड यूज़ किया है, तो आप चाहे तो कोई सा भी ब्रेड यूज़ कर सकते हैं, छोटा पैकेट का भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हम तो पूरा खाते हैं ना, तो हमारा टाइटल भी हम जो खाते हैं वही बनाते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, हम जो खाते हैं वही बनाते हैं। इसके बाद हम सबको ऐसे बनाकर तैयार कर लेंगे, आलू को फैला लेंगे। इसके बाद ऊपर का जो लिया था ना ब्रेड दूसरा, उसको लेकर चिपका लेंगे। आलू आप अपने अनुसार भी डाल सकते हैं। तो हमारा पूरा ये जो 20 का ब्रेड था ना, उसमें हमारे पूरे कम से कम बने हैं ब्रेड के स्लाइस 4 4 8 3 11 ब्रेड बने हैं।
तो हमने 20 वाला ब्रेड लिया था तो उसमें हमें 11 ही ब्रेड मिलेंगे। इसके बाद हम इसको बीच में से काट लेंगे और इसको ट्रायंगल शेप में डाल देंगे। तो ये देखिए 30 मिनट के बाद एकदम परफेक्ट है ना बैटर। तो आप लोगों को भी एकदम ऐसे ही रखना है। यही एक सीक्रेट टिप्स था जो कि मैं आपको वीडियो में शेयर करने वाली थी, तो कर भी दिया। इसके बाद हमने गैस पर कढ़ाई बैठा दिया, उसमें डाल दिया ऑयल। ऑयल को हमें पूरा पूरा हीट होने देना है, जैसे धुएंदार जैसे हीट होता है ना, उतना हीट होने देना है आपको। गैस के फ्लेम को हाई पर रखकर इसको फ्राई करिएगा। इसके बाद अपने ब्रेड को लेकर ये बेसन में डिप कर लेंगे और हम डाल देंगे अपने कढ़ाई में। वाओ, एकदम परफेक्ट है ना। तो आपने तो ऐसे कितनी बार ब्रेड पकौड़े बनाकर खाएंगे तो जैसे बीच बीच में नहीं हो जाते गुठली वगैरह, तो वो नहीं होंगे, एक दो बूंदे पड़ेंगे, तो जैसे कि आप कढ़ाई में देख भी सकते हैं। तो यही था मेन सीक्रेट टिप्स, आराम आराम से करके बनाने का, एकदम परफेक्ट बाजार से भी बढ़िया ब्रेड बनाने का। फिर हम इसको पलट लेंगे। तो है ना कितना आसान रेसिपी, आप लोग ट्राई ज़रूर करिएगा और नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएगा कि हाँ बहुत ही ज़्यादा अच्छा ब्रेड पकौड़ा बना है। तो इसको फ्राई करने में मुश्किल से 2 से 3 मिनट लग जाएगा। फ्राई करने के बाद हम इसको निकाल लेंगे, सारे ऑयल को निकाल लेंगे। तो वाह, एकदम लग रहा है ना बढ़िया ब्रेड पकौड़ा। तो चलिए सर्व करते हैं अपने मज़ेदार ब्रेड पकौड़ा को। तो ये लीजिए हमने ब्रेड पकौड़ा सर्व कर दिया, हमने इसको चटनी के साथ सर्व किया है। तो चलिए इसके अंदर का भी फ्लेवर दिखाते हैं, टेक्सचर दिखाते हैं। तो ये देखिए आलू की स्टफिंग देखिए कितना मज़ा आ रहा है ना देखने में। तो ट्राई ज़रूर करिएगा आज की इस मज़ेदार रेसिपी को। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी ना तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, अच्छा नहीं लगे तो डिसलाइक करिए और नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।